हालो स्टुदेंट्स मैसल्फ डॉक्टर डीराज राव टीम केमेस्टी सिंसी सिंकर मैं माइनर टेस्ट पेपर जो है टीस वाला उसके अंदर इन और इन अर्गनिक का पार्ट होता है उसका मैं सोलुशन कर रहा हूं डीया ब्लोग मेटलर्जी इंवारोमेंटल केमेस्टी और इलेक्ट्रों प्रसाइज अब इसका है ने कि लोण पर होता है तो इनको बोलते हैं यह एलेक्ट्रों डूट्र एफिशेंट है है एलेक्ट्रों डिच है तो यह आपके पास जो है इलेक्ट्रोन प्रेसाइज है और इसमें एट वैलेंस एलेक्ट्रोन है लेकिन लोन पर नहीं होना चीजिए जैसे आपके पास यह दोनों आ रहे हैं यह दोनों क्या है इलेक्ट्रोन रिच है इलेक्ट्रोन रिच है और यह जो आपके पास है बच्चों यह है इलेक्ट्रोन डैफिशेंट इलेक्ट्रोन डैफिशेंट हो गए तो आंसर हमारा हो जाएगा फॉर्थ इस कर्रेक्ट नेक्ट अलते हैं क्वेशन नमबर 47 विच्व फॉलोविंग इक्वेशन डैफिक्ट दै ओक्सिडाइजिंग नेचर ऑफ च्ट्रोन है इसका क्या हो रहा है इसका क्या हो रहा है इसका क्या हो रहा है रिदक्शन फिर फिर एफी प्लस टू जा रहा है यहाँ पर इसका भी क्या हो रहा है रिदक्शन फिर यहाँ पर आई माइनस जा रहा है इसका उक्षडेशन हो रहा है और यहाँ पर प्लस फाइब जा रहा है प्लस प्लस सेवन जा रहा है प्लस फाइब में तो इसका भी क्या हो रहा है रि क्षीज्च हो रहा है थे इसका मंडningar डूसरा और देशिंग है तो यह स्टोडाइजिंग हो गया इस डीआइनु में कर सकते हैं नेक्स्ट कुष्चन देखते हैं 48 number question which of following reactions increases the production of dihydrogen from the synthesis synthesis gase होता है हमारे पास co plus h2 का mixture ठीक है लहीं ने कर रहा है co और h2 का जो है production किसमें बढ़ा सकते हैं उत्पादन बढ़ा देती है तो इसमें क्या catalyst मिलाते हैं particular ncr का question है 633 Kelvin के उपर अपन catalyst मिलाते हैं और co plus h2 के अंदर जब हम मिलाते हैं तो production बढ़ जाएगा हमारा तो third answer is correct next लेते हैं हां तो बच्चों आपन next question देखते है 49 कि देखे वीचर फॉलिंग कमाने दी यूज़ फॉर दा water softening तो मैंने का water में जो से calcium के और magnesium के का अइन होते हैं के टाइन के लिए केलिशियम में कार्बूनेट क्लोराइड ठीक है न यह आपके पास पाए जाते हैं तो calcium magnesium का अइन होते हैं इसके कारण पानी में कठोरता होती है तो इसके लिए अपन आना वैल पॉपलर कंपाउंड है एन एन इस P6 P6 O 18 जिसको अपन क्या बोलते हैं sodium hexametaphosphate यह काम में लेते हैं इसका commercial name Kelloggern है Kelloggern commercial name Kelloggern बोलते हैं के लोगन तो अब इसमें reaction कैसे करते हैं तो आइनाइज कैसे करते हैं कि यहां पर यह आइनाइज होता है इसे एन प्लस दो निकल जाएंगे फिर एन ने किते इसके बदले में कोई metal आजेएगी आपके पास उसमें calcium आ सकता है या फिर magnesium आ सकता है और water क्या हो जाता है purify हो जाता है जैसे पाने में permanent कठोड़ता जो तिसको दूर करने का यह method होता है temporary तो जैसे आपन calcium hydroxide बगर मिलाते हैं तो यह third answer is correct कि इसमें बच्छों देखो मैं अब कुछन आ रहा है जैसे अपने पास यह यूजिज की कुश्चन है इस तरह से hydrogen परोक्साइड का उपयोग क्या होता है hydrogen पर हाइड्रोल के रूप में काम में आता है के लोगन मैंने भी बताया था hexameta phosphate को बोलते हैं और प्रोपेलेंड जो होता हाइड्रोजन परोक्साइड को प्रोपेलेंड के परमें भी अपन यूज करते हैं पर्मानेंट हाड्नेस ओफ दा हाड़ वाटर रिमूड करते हैं पन जीयो लाइट से भी करते हैं और hexameta phosphate से भी करते हैं तो हमारे पास देखिए इसके के कोडिंग अपन जाते हैं कि तो फस्ट जैसे मैच करें अपन बी और डी बी और डी मलब जैसे हमार पास पर हाइड्रोल मैंने बताया और डी इसका है प्रोपेलेंड भी होता है बी और दोनों यूज होते हैं इसके और C में आपके पास आपके पास तो यह आपके पास आजाएगा फस्ट एंग्षरी करेक्ट कि अब के बचो तो यह यूज का कुशन एंश्याटी का तो आपको याद कर नहीं है इसमें कि अब करते हैं कि अब करते हैं तो बच्चों इसमें आपको बता है है isa plus H2 जो होता है जो को वाटर गेस भी बोलते हैं और सिंघस भी कहते हैं इसमें सिंघस और वाटर गेस प्रोडियूसर तो अपन क्या बोलते हैं क्या अटा है यो प्लस हेंटस थे कर्रेट तो यहां पर हमारे पास जो आंसर आएगा फस्ट एंसर एंशरी कि देखिए विच फॉल्वी और्स आर कंसेंटेड बाइद फ्लोथ फ्लोटेशन प्लोथ प्लोटेशन मेफ़ड यूज़ फॉर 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 फॉर्फाइड और्स मेटलर्जी का कुश्य नहीं है तो गेलेना जो होता है बैच्छों पीबी एस होता है तो यहां हमार पास सलफाइड ऐसे केवल सेकिंड एंसर जाएगा अब इसमें हमार पास पूछ रहे है ऐसात्य कथन क्या है मुदलब आपको पूस इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछ रहे हैं तो यह मेटलिक हाइड्राइड आर्ट डेफिसेंट ऑफ हाइड्रोजन डेफिस इनको अपन इंटरस्टिटिटल इड़ भी हो सकते हैं लेकिन बोले आइनिक आड़ेड आप वेरी गुड गुड कंडेक्टर ऑप दे इलेक्टर स्टेटमेंट इनकरेक्ट पूछा यह ध्यान से पढ़ता इसको ठीक है यह कुश्ण थोड़ा सक्र पढ़ जाता है तो हमार आउसर फॉर्थ इस करेक्ट एंचेटी से बिल्कुल लाइन टू लाइन बनाया गया कुश्ण है 54 में अपने को मैश्ड़ कोलम का कुश्ण दिया है याद करने वाला कुश्ण जैसे थियोर्टिकल सा कलर्ड बैंड क्रोमेटोग्राफिं बनते हैं बच्चों के इंप्योर मेटल्टू बॉलेटाइल कोंप्लेक्स इम मॉणड तनल क्या करता है कॉ लगार शीओ के साथ डीक्शन कर लेता है ऑचने कर लंठेड ऑबंचीव नेटारऔश कपोनील कोंप्लेक्स मुजज करते हैं ते ला hands निकल सुध मिल जाता आपको फिर सी ओ निकल जाता है भार तो यह वोलेटाइल कमपाउंड होता है इसे प्यूरिफिकेशन जर्मेनिय जोन रिफाइंडिंग मेठट यूज करते हैं और प्यूरिफिकेमर्कृी के लिए फ्रैक्ष्नल डिस्टिलेशन यूज करते हैं तो आप colored band आपके पास A में आ जाएगा आपका A में फोर्थ देखिए A में फोर्थ आपका आ रहा है वो second answer is correct B में थर्ड आपका आ जाएगा B में थर्ड आपका आ रहा है तो ये एक option सी पता चल रहा है मेच्ट को लग नेक्स चलते हैं पर पर फिर देखिए बच्चों यहां पर phosphate fertilizer water में जो होते हैं वो क्या करते हैं utrophication करते हैं methane air में क्या करती है global warming effect प्रोडूस करती है synthetic detergent water में क्या करते हैं BOD level को बढ़ा देते हैं biological oxygen demand को बढ़ा देते हैं ठीक है nitrogen oxide क्या होते है aesthetic rain का cause होते है तो देखिए फॉर्थ में B बन रहा है आपका फॉर्थ में B बन रहा है फॉर्थ में B देखिए यह आपके पास दो option में शारा है तब इन में से देख लिए यह दोनों A है यह दोनों C है यहां पर आपका मैच बनेगा तो फॉर्थ फटिलाइजर के यूज आपके पास यूट्रोफिकेशन डी भी होता है और यह बियोडी लेवल का लेवल भी बढ़ाते हैं तो यह हमारे पास आजाएगा सेकेंड एंशरीज करेक्ट नेक्स्ट कुस्टिन देखते हैं बच्छो पॉस्पेट कंटेनिंग दफटिलाइजर कोज दवर्टर प्लेशन अब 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 सच कंपाउंड दवर्टर बोडी जोजेज वाला फॉस्पेट यूर्पपुर को जल प्रताशन होता है जलाश्य मैं योगी मिलाने से क्या होता है वाटर बोडी कोजेश एक्स्टक्शन स्टोरेज अफ लाल गेल डिक्रीज इन अमाउंट ऑफ डिजोल ऑक्सिजन बटर डिपोजिशन ऑफ केल्शियम फोस्पेट तो यहां पर देखिए जल में विले ऑक्सिन की मात्रा जोती हो कम हो जाती है आपकी डिक्रीज इन अमाउंट ऑफ डिजोल ऑक्सिजन इन वाटर तो सेकेंड अन्सर आपका क्रेक्ट हो जाएगा है नेक्स देखते हैं 57 कोश्टन दे कॉंसे केंशेज ऑब डाग ग्लोबल वार्मिंग में भी अब ग्लोबल वार्मिंग भूमंड यह ताप में वर्दी में कौन से प्रणाम हो सकते हैं ग्लोबल वार्मिंग इफेट का मतला आपको बता है क्या कि पॉलिशन बढ़ रहा है तो एंवार्मेंट का टेंपरेचर बढ़ रहे तो इसमें से बनता है तो हिमाले में प्रणाम हो सकते हैं पानी पानी हो जाए गर्थ के उपर उसताब में कमें नहीं बढ़ना यह से कोई मतलब नहीं है यूट्रोफिकेशन यह भी नहीं है तो नदियों का पीगल नहीं हो सकता है इसका कारण प्राइमरी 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 प्लुटेंट यह आपका सेकेंडरी प्लुटेंट है तो यह आपका इंविर्मेंटल केमिस्टी का कुश्चन है नेक्स लेते हैं अपन विचो फॅलीं स्टेट मिंजिन नौर्ट रू नौर्ट्रू अबाउट धेर क्लासिकल को क्लासिकल स्मोग के बारे पुका रख़त्ग पमानर सत्य नहीं है इट मेंडर कांपोनेंट प्रोडिश assume of the sunlight on the add to immobile आइल्स एंड फैक्टरीज प्रोडे प्रोडेश इन दे कोल्ड और हुमीडिय क्लाइमेट सही है कंटेंद रिदूशिंग एजेंड भी होता है कंटेंद स्मोग फोग और सल्फर डायोकसाइड तो यहां पर हमारे पाद मोटर गार्ड दोगे मुस्तरजन पर प्रकाट डालन तो यह सीधा इनिशेटी का कुश्चन है आपको सेम आप बाइलोजी स्टुडेंट हो ज्यादा पढ़ते हो तो एसो टू जो होता फोटो केमिंग स्मोग में नहीं होता है अन्सेटुड है यह इसके पार्ट होते है तो यह हमारा करेक्ट अंसर थर्ड इस करेक्ट कि देखिए बियोडी बाइलोजीकल ऑक्सिजन डिमांड होती है यह फाइब पीपीम से क्या है आपके पास कम आ रही है इसका मतलब है कि रिस इन डिजॉल ऑक्सिजन प्रियाप्त ऑक्सिजन घुली वही है तो फर्स्ट एंसर आएगा और जो बियोडी लेजमाल सतरा सतरा ज्यादा जाता है तो highly polluted water होता है बहुत ज्यादा पर्दुशन पांड़ी में होता है तो इसमें थार्ड आंसर हो जाता है लेकिन यह फर्स्ट एंसर इस करेक्ट नेक्स्ट चलते हैं पन इसमें आपको पता है अंदर रूट एन एन प्लस तू बोर मैगने टोन होता है और मू जो है डारेक्टली प्रपोर्शनल तू नंबर ओफ उन्पेड एलेक्रों अनपेड एलेक्रों अनपेड एलेक्रों जैसे जिसमें ज्यादा होंगे इसका मेगनेटिक मोमेंट हाई होगा तो अनपेड एलेक्रों देखें थ्री दी फाइप में डारेक्ट सीधा दिखरे आपको इलकुल डी ब्लोक का कॉश्चन है कि वीचों फॉल्विंग एलेमेंट डू नोट डजनोट शो दर बिलॉंग देटिन एक्टिनोट पूछ रहे बच्चों एक लेंधिन उत्तर एक होता है एक्टिनोट तो आपको याद है तो आप इजी गोइंग बता सकते हो तो यह थार्ड एंसर हमारा जो है रहेगा कि वीचों फॉल्विंग इसक्रेक्ट इलेक्ट्रोनिक कॉन्फिगरेशन तो गैडो लिनियम देखो बच्चों गैडो लिनियम होता है इसमें हमारे पास देखें यह 54 आ गया यह आ गया 54 यह एन प्लस एल रूल का एक्सप्चन भी हमारे पास तो 54 में देखें मिला जीजी यह आपके पास हो गए 7 और एक 8 और 8 और यह टू होगे टैन तो यह 64 हो गया सुरी मैंने क्या लिए लिए 64 64 ऐगा इसका गयड़ुलिनेंट इसक्ति फोर अब इसमें क्या होता है यह एन प्लस ल रूल का एक्सप्चन भींगी कि इलेक्टोन अब आपके पास जाना चाहिए डी में था ठी से आपके पास सला गया एफ के अंदर ठीक है न क्योंकि इसमें डी में आपके सिक्स आ रहे थे स्टेबिलिटी के कारण तो यह एन प्लेस एलूल का एक्सप्शन भी है तो हमारे पास आंसर हो जाएगा फरस्ट गैडोलीनियम जो है एक बहुत अच्छा कुश्चन है तो इसमें अटोमीक नंबर इसका 64 है उसके कोड़ हम इलेक्ट्रोनिक कॉन्फिगेशन से चेक कर लेंगे 54 प्लस यह आपके पास ट्रोट्र लेक्ट्रोन आ गए 10 और 64 हो गया और यह एन प्लस एलूल का एक्सप्शन भी है यानि यहां हमारे पास D7 हाफ फिल्ड ओर्विटर स्टिबिलिटी आती है कि देखिए बचो कुष्ण नमर 65 विचो फॉल्वी नॉट्टे ट्रू क्रेक्टर सिटिक अब दा प्रोपर्टिव इंडिस्ट्री कंपाउंड तो यह इंडिस्ट्री कंपाउंड के बारे में स्टेट्मेंट पूछर आपको कंपेर करना है यह हाइए मेल्टिंग पॉइं और इसके बाद में दे आर केमिकली रियक्टिव नहीं होते हैं यह नोन रियक्टिव होते हैं तो यह फॉर्थ एंसरी स्क्रेक्ट नेक्स्ट अमरे पास आता है 66 इसमें मैजद कोलम कुष्ण ने बचो हाइड्राइजन हाइड्रोजन की उपस्तिति में एक कैटलिस्ट की कुष्ण है की नाम याद करें निकल में आपका वन्सपति घी में निकल यह आ जाता है पहले तीसरा आजाएगा इस फर्स्ट में आपके पास आ रहा है 3rd में 2nd में आ रहा है घर ठीक है और यह A सब्सक्राइब तरक 2-ट में व कंदर आपके पास आ रहा है तो न गया है यह है और फॉर्थ में आपके आपको यह पास ए आ रहा है पुर्थ में ए आ रहा है फॉर्थ आपका सुक्षम वांदित आरं के शेल थरीका पकटन करेक्ट है और एंड आरा है सेंड मार विकरिया में सी टू सील टू काम आता आपका तो यह फर्स्ट एंश्री स्क्रेक्ट तो यह तो में सब्सक्राइब के नाम आपको याद होने चाहिए एंश्याटी के कोडिंग तो ध्यान में अतापर आम से कड़ सकते हैं से कुश्चनों को कि देखिए बच्चों यह हमारा लास्ट कुश्चन है इसमें परावर्थ नहीं भटे में को पर इसे को सीली का सथ मिलाने मेट बनता है तो को पर मैट अपन बोलते ना जिसको इसमें क्या है को पर मैट बोल रहे हैं तो इसमें सी यू टू एस और प्लस एफ एस का मिक्षर होता है को पर मैट बोलते हैं तो सल्फाइड ओप दा कोपर फस्ट एंड आयरन सेकिंड यह पुछा आपको तो यह हमारा कोपर मैटि मेटलर्जी का कुश्चन है कोपर की मेटलर्जी काफी इसमें तो यह बच्चों हमारे जो ह है कोश्चन होते हैं कंप्लीट आपका होप करता हूंगे कोश्चन अच्छे होए होंगे वैसे एजी है एंच्याटी बेस पेपर है पूरा फिर भी कई बार थोड़ा बहुत हो जाता है तो आप उसको और इंप्रूब करिए अगले टेस्ट में होके स्टूडेंट थैंक्य हेलो गुड मर्निंग स्टुडेंट मैसल्फ ओम प्रकास रान फ्रम टेम सेल सी तो बच्चो जो इन और गिनिक वाला पोर्शन वो डिजेशन ने सोल करा दिया मैं फीजिकल का पोर्शन सोल करा हूंगा ठीक है तो एक सिंपल सा क्यूशन है एट पुन टू लिट्र फन आइ का मॉल्यूकलर वैट इंटो आर इंटु टै तो इसका इंदर पेसर कितना दे रीक्ऐख आपको एक डिये रहका है वोल्यूम कितना दे रहका है 8.2 लिटर धिशक का ट? डिरक現在 9.0 ग्राम दे रहे और इसका मॉल्यूकलर वैट आपको अपको रि amplit कोंस्टेंट जिसकी विल्यू क्या होती है 0.0821 इंटू टेंपरजर कितना है 300 कलीवें ओर है इसको आप क्या लिख सकते हो इसको आप अमेशा 1 by 12 पूट करना हो रहे तो इसको क्या पूट करोगे 1 by 12 वे तुबल वे से थ्रींडेट को आप कैंसल आउट करोगी तो इक कितनी बार गया है 25 टांस के थीक है अब आपको मॉलुकलर वेड निकालना है तो नाइन इन्टू 25 अपन कितना आएगा एट पॉइंट पॉइंट टू आएगा ठीक है नाइन और येट पॉइंट मेंट ले आप करोगी तो 25 बेंट 27 इसका मों लुकलर मास हो जाएगा इसको आप सोल करोगी तो सेकेंड ऑप्शन इस क्रैक्ट ठीक बच्चो अब आपने करतें नेक्स क्यूशन नेक्स क्यूशन क्या है विच्ट अब कंडिशन रिपर्जेंट इजिस्ट वे टू लिखवफाई एक गेस यानि एक गेस को लिक्वफाई कर मां तो गेस को लिक्वफाई करोगी आप उस पर प्रेसर इंक्रीज करोगी और टेम्परजर क्या ओना चींहेди कम ओना चीह तो हाई प्रेशर high pressure and low temperature low temperature क्या फेवरेबल कंडिशन है किसी गेस को लिक्विफाई करने के लिए हो रहे है ताकि गेस के मोलिकुल्स पास पास आएंगे तभी तो लिक्विड में कर्वर्ट होगा ना तो it means first option is correct low temperature and high pressure next question question number 70 क्या है question number 70 में क्या है the rate of diffusion of methane gas at a given temperature is twice that of gas x the molecular weight of x यानि की gas x क्या है उसका molecular weight आपको calculate करना है तो methane gas है CH4 इसकी rate of diffusion है R तो देखो आपको देर का the rate of diffusion of methane gas at a given temperature is twice that of gas x यह two times है gas x की rate of diffusion की ठीक है और according to grams law of diffusion rate of diffusion is proportional of 1 upon molar mass तो RCH4 upon Rx is equal to क्या हो जाएगा root of mCH4 molecular weight और rate of diffusion एक जूर से क्या है inversely proportional है तो CS4 का molecular mass कितना हो जाएगा 16 और x का molecular mass आपको calculate करना है और rate of diffusion of methane two times है किसकी rate of x की तो 2Rx upon Rx Rx से Rx क्या हो गया cancel out अब इसको solve करोगी तो 2 का square कितना हो गया 4 4 बराबर क्या हो गया mx upon 16 mx is equal to क्या हो जाएगा 16 into 4 कितना हो गया 64 gram per mole उस gaze का molar mass आजाएगा इट मिंस वो gaze कौन सी होती है किस gaze का molar mass 64 है SO2 gaze का अगर option में compound आता तो कौन सी gaze होती SO2 gaze होती next question question number 71 the ratio of most probable velocity यानि कि आप क्या पूछ रखा है the ratio of most probable velocity alpha average velocity and root mean square velocity तो most probable velocity को मैं क्या लिखूंगा vmp ratio v average ratio v rms इनका ratio पुछ है तो vmp क्या होती है root 2 rt upon m v average क्या होगी root 8 rt upon pi m और v rms क्या होगा root 3 rt upon m तो उनका ratio क्या होगा तो rt upon m से rt upon m क्या हो जाएंगी cancel out हो जाएंगे तो इसको मैं लिख सकता हूँ root 2 ratio root 8 upon pi ratio root 3 तो कौन सा option से होगा first option is correct next question question number 72 in wonderwall equation of state of the gas the constant b constant b क्या represent करता है यह आपको calculate करना है तो intermolecular repulsion intermolecular attraction intermolecular attraction तो gas constant a represent करता है तो b क्या represent करेगा size of gas molecules size of gas molecules और यह बोल सकते हो volume of gas molecules gas molecules की volume को measurement करता है तो कौन सा option से होगा third option is correct next question 73 the term that account for intermolecular force in wonderwall attraction for non-ideal gas non-ideal gas का मतलब यह बात कर रहा है real gas की तो real gas के अंदर आप कोन सी equation यूज़ करोगी ideal wonderwall gas equation p plus a n square upon v square v minus का n b is equal to क्या हो जाएगा n r t हो जाएगा ठीक है तो b तो किसको represent करता है size of a और b क्या wonderwall constant है b किसको represent करता है size of gas molecules और a किसको represent करेगा intermolecular attraction force यह represent करता है intermolecular intermolecular attraction force intermolecular attraction force को represent करता है तो कौन सा coefficient होगा third third attraction force को represent करेगा next question next question is the partial pressure of hydrogen gas in a flash containing 2 gram of hydrogen and 32 gram of SO2 और partial pressure आप कैसे निकालोगी NH2 2 upon 2 कितना आ जाएगा आपके पास 1 आ जाएगा add SO2 SO2 gas की mole कितने होंगे 32 upon 64 तो कितना हो जाएगा 1 by 2 mole आ जाएगे ठीक है अब आपको mole fraction निकालनी है तो आपको hydrogen gas का partial pressure निकालना तो pH 2 partial pressure of hydrogen gas is equal to mole fraction of hydrogen gas और mole of hydrogen कितना 1 और total mole क्या हो गया 1 plus 1 by 2 into total pressure क्या हो गया P total तो इसका आप सोल करोगी तो यह क्या हैगा 2 by 3 into P total तो hydrogen gas का partial pressure है वो 2 by 3 times हो किसका है total pressure का तो कौन सा option सही होगा third option is correct next question है V versus T करवे at a constant pressure P1 and P2 4 and ideal gas are 7 in figure which is correct कौन सा correct हो रहे है तो देखो ऐसे questions को आप करने के लिए क्या करोगी एक vertical line draw करो या तो volume constant रखो या उसमें temperature constant रखो तो इसमें मैंने क्या कर दिया temperature constant कर दिया इस line पे के T constant है T के constant है या आप क्या करो इसमें V constant कर दो रहे है यह के इस पे V constant है V constant है तो मैं लिख सकता हूँ कि P proportional क्या हो गया T तो जहां पे pressure ज्यादा होगा वहां पे temperature ज्यादा होगा यहां पे temperature ज्यादा होगा वहां पे pressure ज्यादा होगा तो यहां पे temperature के T1 है और इस line पे temperature के T2 है ठीक है तो जहां पर टेंपर ज़्यादा वहां पर क्या होगा प्रेसर ज्यादा हो रहे है हां तो जहां पर टेंपर ज़्यादा वहां पर प्रेसर ज्यादा तो इस पोईंट पर टेंपर ज्यादा तो इसका प्रेसर क्या हो जाएगा ज्यादा और इसका प्रेसर क्या हो जाएगा कम तो P1 is less than P2, तो second option is correct, next question, a real gas most closely approach the behavior of idle gas, यानि कोई भी gas अगर idle gas को follow करना चाहती है, तो idle gas की दो conditions आपको याद रखने हैं, एक तो gas के molecules की बीच में किसी भी परकार को कोई intermolecular attraction force नहीं होना चाहिए, थीक है न, intermolecular attraction force नहीं होगा तो gas के molecules दूर दूर spared होना होना तो gas की मुल्यकूल क्या करेंगी, ज्यादा volume उकियोपाय करेंगी, तो कोई भी gas अगर idle gas को follow करना चाहती है, तो क्या होगा, for idle gas, for idle gas, volume क्या होगा, ज्यादा होगा, वोल्यूम ज्यादा होगा तो प्रेसर गया होगा कम और का गरों ज्यादा होगा कब होगा जब टेंपरजर ज्यादा गया कर egt Das सब्सक्राइब क्य enact TW कौन से अपशन में थरड़ जैकर्ट next question है when pressure of ammonia gas is 1 atm in 4.48 liter flask at 0 degree cells then number of molecules of ammonia gas तो number of molecules के लिए सबसे पले आपको number of moles calculate करने है तो number of moles कैसे calculate करोगी PV is equal to nRTC तो n बराबर क्या हो जाएगा PV upon RT pressure कितना दिर का आपको 1 atm volume कितना दिर का 44.8 R की विल्यों आप अमेशा 1 by 12 वोपुट करना और temperature कितना है 273 Kelvin तो इसको इससे cancel out करोगी तो 22.4 ताइम्स आएगा तो कहने का मतलब number of moles कितने आगे दो आगे तो number of moles 2 आगे तो number of molecules कितने आएगे 2 na तो कौन सा option सही होगा fourth option is correct next question the compressibility factor the compressibility factor for ideal guess यनि compressibility factor जो z है वो ideal guess के लिए क्या होगा 1 होगा और non-ideal guess के लिए z की value क्या होगी not equal to 1 तो यह किसके लिए होगा ideal guess के लिए होगा simple सा क्यूशन है तो second option is correct क्यूशन नमर 79 a moral solution is 1 एक moral solution है जिसकी morality कितनी दे रिकिये 1 दे रिकिये तो इसकी morality कितनी दे रिकिये आपको morality दे रिकिये उसकी a moral solution is 1 यनि इसकी आपको morality कितनी दे रिकिये 1 दे रिकिये तो morality is equal to आप क्या पूट करोगी 1 और जो एक solute का एक moral रखते है solute का एक moral रखेगा 1 moral तो आपको पता morality क्या होती है the number of moral of solute present in 1 kg solvent तो यहां पे जो solvent morality के अंदर लेते हैं वो कितना लेते हैं 1 kg लेते हैं 1 kg यह आप इसको बोल सकते हो 1000 gram of solvent solvent का कितना gram होगा 1000 gram होगा तो 1000 gram of solvent first option is correct question number 80 देखो the vapor pressure of a solution having solid as a solute and liquid as a solvent तो आप से पूचा है कि इसके अंदर जो vapor pressure of a solution का वो किस पे depend करेगा और vapor pressure solute तो क्या रहता है non-volatile रहता है इसमें जो solute है वो तो क्या है solid है जो क्या होता है अमेशा non-volatile होता है non-volatile और जो solvent है वो हमेशा क्या होता है liquid होता है जो क्या होता है volatile nature का होता है यह क्या होता है volatile nature का होता है तो vapor pressure है solution का वो शिरफ और शिरफ किस पर depend करेगा directly proportional to mole fraction of solvent xbk mole fraction of mole fraction of solvent solvent की mole fraction पर क्या करेगा यह depend करेगा तो देखो directly proportional to the mole fraction of solvent first option is correct next question 81 an aqua solution presides at minus 0.186 degree celsius kf kb दे रहे है what is the elevation in bowling point यहीं आपको क्या पूच रहे है delta tb पूच रहे है ठीक है तो we know that delta delta tb is equal to क्या हो गया kb into molality or delta tf is equal to क्या हो गया kf into molality तो देखो molality से molality cancel out हो जाएगी delta tf आपको calculate करना है तो अब we know that delta tf is equal to क्या होगा minus का tf अगर aqua solution है और minus minus क्या हो जाएगा plus तो इसकी value क्या है 0.186 degree celsius है ठीक है delta tb आपको calculate करना kb और kf की value देर की है तो delta tb is equal to क्या हो जाएगा इसको इदर multiply करों 0.186 into kb की value 0.512 upon kf की value कितनी देर की है 1.86 तो इसको solve करोगी तो निची कितना हैगा 10 और इसकी वह लेगी 0.0512 यह आपके पास क्या जाएगा delta tb आजाएगा it means कौन सा option सही है fourth option is correct next question की और move करते है हाँ तो बच्चों आप question करते है question number 82 क्या है the osmotic pressure of blood is 7.65 ATM at 310 Kelvin and aqueous solution of glucose यह glucose का osmotic pressure किस के साथ isotonic है blood के साथ blood का जो osmotic pressure पाई है वो कितना दिरका है 7.65 ATM calculate क्या करना आपको w by v ठीक है ना तो w by v क्या होगा glucose का यह आपको calculate करना है तो w by v इसका क्या रिलेशन क्या होता w by v percent into r into t upon इसका molar mass is equal to इसका osmotic pressure कितना है 7.65 पाई है आर की विल्यू कितनी पूट करो गया 0.0821 temperature कितना है approximately 310 Kelvin और molar mass glucose का कितना है 180 तो w by v percent is equal to क्या आजाएगा 7.65 into 180 अपो निचे के आएगा 0.0821 into 310 Kelvin और यह विल्यू आएगी 5.41 परसेंट के आराउंट तो कौन सा option सही है first option is correct next question question number 83 क्या देरे का क्यूशन के अंदर which solution will have least vapor pressure कौन सा विल्यून सबसे न्यून तम वास्त दाव रखता हो रहे तो देखो जो colligative property है delta p upon p naught यह directly proportional होती है i into इनकी concentration तो देखो concentration तो सबकी सेम है यहनि जिसका want of factor i ज्यादा होगा इसका relative lowering vapor pressure ज्यादा होगा और इसका relative lowering vapor pressure ज्यादा होगा तो इसका vapor pressure क्या होगा कम होगा ठीक है ना तो delta p upon p naught जिसका ज्यादा होगा उसका vapor pressure कम होगा तो यह आपको check करना है और want of factor i की value क्या होती है i is equal to क्या होता है 1 plus n minus 1 alpha alpha अगर 100% है तो i की value किस के बरावर हो जाएगी n के बरावर n के है number of total ions dissociate from the one mole of compound तो B, C, L2 में number of ions कितने होंगी 3 urea में कितना होगा 0 na toso 4 में कितना होगा 3 और na3 pure 4 में कितना होगा 4 want of factor i की value जितनी जादा होगी delta P upon P node उतना ही जादा होगा और vapor pressure उतना ही कम होगा तो कौन सा option सही है 4th option is correct next 84 the vapor pressure of ethanol and methanol are 4.0 mm and 88.5 mm of G respectively an ideal solution is formed at the same temperature by mixing 46 gram of ethanol and with 16 gram the vapor pressure of ethanol and methanol are 42.0 mm and 88.5 mm of HG respectively an ideal solution is formed at the same temperature by mixing 46 gram of ethanol with 16 gram of ethanol and methanol the mole fraction of methanol in the vapor phase यानि कि वास्प अवस्था में methanol की mole fraction आपको निकाल ले और mole fraction आप कैसे निकालोगी तो सबसे पहले आप total pressure निकालो है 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 मोल fraction निकाल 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 ले तो सब्सक्राइब पी टोटल निकालो प्लस 16 और methanol का molar mass कितना होता है 32 होता है ठीक है प्लस इसका vapor pressure कितना है 88.5 into ओपर किसका mole fraction पूट करोगी जिसका आपने vapor pressure पूट किया किसका methanol का और methanol का molar mass कितना है 60 upon 32 और निचे तो सेम यह आएगा 46 upon 46 plus 16 upon 32 अब देखो यह तो आपके पास क्या आजाएगा तो पी टोटल कितना आजाएगा आपके पास इसको आप सोल करोगी तो यह क्या आएगा 1 plus 1 by 2 3 by 2 यानिकि यह 2 by 3 हो जाएगा तो 42 into 2 by 3 plus 88.5 into यह कितना जाएगा आपके पास 1 by 2 और 3 by 2 यह cancel out हो जाएगा ठीक है तो यह इसमें कितने times गया लगबग 14 times 14 into 2 28 तो पी टोटल कितना हो जाएगा 28 plus इसके अंदर approximately कितना जाएगा 26 to 28 29.5 times जाएगा तो यह आएगा 57.5 जाएगा आपके पास टोटल प्रेशर और आपको क्या मेथनोल का वेपर फेज में आपको कल्कुलेट करना है तो मेथनोल का वेपर फेज में क्या हो जाएगा कि वाई मेथनोल इसक्वल टू यह आजाएगा 88.5 into 1 by 3 और इसको पुर ने सोल कर लिया है यह कितना हैगा 29.5 हैगा 29.5 और निचे कितना हैगा 57.5 के राउंड आएगा ठीक है अब इसको पुर सोल करते हैं तो इसको सोल करोगे तो इसकी विल्व आपके पास क्या आने वाले है 0.513 तो कौन सा अप्शन से है थार्ड अप्शन इज क्रेक्ट नेक्स क्यूसन की और मुग करते हैं 85 85 में कि at the molar elevation constant of water यानि कि kb देर का आपको water का कितना देर का है kb is equal to देर का आपको 0.51 the bowling point of 0.1 molar aquas initial solution तो इसका आपको क्या calculate करना bowling point तो पहले delta tb calculate करो delta tb is equal to क्या होता है i into kb into molality और i initial के लिए want of factor i की value कितने होगी 2 होगी क्योंकि i is equal to क्या हो गया n और i n की value क्या होगी number of i initial में क्या होगी 2 तो 2 kb क्या 0.51 और molality आपको कितने देर के 0.1 दे रिखिए इसको solve करोगे तो point को टाओगे इधर भी point को टाओगे तो कितने 0 आजाएंगे आपके पास 3 0 आजाएंगे और यह approximately कितना होगा 102 upon कितना होगा 1000 तो यह आजाएगी 0.102 यह आपके पास delta tb हो गया और we know that delta tb is equal to क्या होता है tb minus का t node b t node b के boiling point of water जो कितना होता है 100 degree celsius होता तो इसकी value कितनी है 0.102 is equal to tb minus का 100 degree celsius और tb कितना होगा यह इसके अंदर add करोगे तो यह आजाएगा 100.102 degree celsius तो कौन सा option सही है second option is correct next question question number 86 a mixture of liquid showing positive deviation in rouls law rouls नियम में दरू का कौन सा mission दनात्मक वीचलन प्रदर्शित करता है तो इसके अंदर दनात्मक वीचलन कौन सा प्रदर्शित करेगा first option acetone plus acetone plus ethanol ठीक है next question 87 87 number question में क्या है the want of factor for 0.1m barium nitrate solution is 2.7 the degree of dissociation the want of factor i is equal to kya होता है 1 plus n minus 1 alpha help आप से पूचा है want of factor i की value कितनी दर किया 2.74 is equal to kya होगे 1 plus n number of points इसमें number of points कितने होंगे barium plus 2 plus 2 NO3 minus का 1 तो number of points कितने होंगे 3 3 minus 1 alpha इसको इदर minus करोगे तो 1.74 is equal to kya होजाएगा 2 alpha और alpha is equal to kya होजाएगा 1.74 by 2 अब इसको आप सोल करोगे तो यह कितना हैगा 87% यह आपके पास degree of dissociation alpha आगे यह second option is correct next question क्यों और मुव करते हैं 88 the best colligative property the best colligative property used for the determination of molecular mass of polymers तो देखो यह NCRT-based question is polymers यानि कि जो भी जिन भी species का molecular mass बहुत ज्यादा होती है तो उनको उनका molecular mass calculate करने के लिए कौन सी colligative property यूज करते हैं तो उनके लिए colligative property यूज करेंगे अपनों osmotic pressure क्योंकि osmotic pressure pi से अपन क्या करेंगे CRT और C को अपन क्या लिखेंगे W upon V into M into R into T इन से क्या होगा best molecular weight यानि इसमें कोई error नहीं आएगी बाकी में क्या है delta TB, delta TF, delta P तो उसमें क्या होती है error आने के chance से ज्यादा रहते हैं नेक्स क्यूशन हाँ तो बच्चों आप देखते हैं क्यूशन नमर 89 विच आप फॉल्विंग कंपोंड के यूज एंटी फ्रीजिंग प्रदार्त के रूप में कौन सा योगिक प्रिक्त होता है तो एंटी फ्रीज रिजेंट क्या होते हैं जो फ्रीजिंग पोंड को डिक्रीज करते हैं ऐसे कंपोंड को आप क्या बोलते हो एंटी फ्रीजिंग रिजेंट और एंटी फ्रीजिंग रिजेंट की फोम में क्या यूज होता है इथालीन ग्लाइकॉल तो देखो पहला आप्शन है नाइट्रो फिनोल सेकिंड इथाली के लिए क्या होता है जो राउड अब को फोलो करते हूं और आप क्या कहोगी अडल सॉलिशन और उसके अंदर जो कॉलिए्ट तर्मोडपेरमेटर से डेल्टा mixing क्या होगा उसमें डेल्टा एस mixing zero होगा डेल्टा एस mixing क्या होगा पोजिटिव होगा क्योंकि आप solute को solute में mix करते हो तो entropy क्या होती है बढ़ती और डेल्टा जी क्या होगा डेल्टा जी mixing miksing is equal to होगया क्या होगा डेल्टा है मिक्शिंः मानगीट तो कों सा हुक यह तो विकल्प सही है फस्ट बा left-एस В्मिक्शिंग क्या होगा गया डेल्टा ही मिक्सिंग भी क्या होगा Mission होगा इसके लिए ठीक है तो कापी ncr based paper था कापी simple paper था scoring paper था ठीक है all the best jclc